जय माता दी सभी को। दोस्तों, आज हम चंद्रदेव की सीरीज़ में चंद्रमा दसवें घर का वर्णन करेंगे। सबसे पहले गुरुदेव की वंदना से शुरू करते हैं। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुर् साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। दोस्तों, दसवें घर में चंद्रमा शनिदेव की राशि है। शनिदेव के घर में चंद्रमा। लाल किताब में इसे आक का दूध या जहरीला पानी कहकर पुकारा गया है। किंतु यदि यहाँ चंद्रमा अपनी उच्च राशि यानी कर्क राशि या वृष का हो तो फिर ऐसे व्यक्ति की आयु लंबी होती है। जब सूर्य, बृहस्पति या मंगल चौथे घर में हो तो ऐसे व्यक्ति के सूखे कुएं खुद पानी देने लग जाएंगे, उजड़े घर आबाद होंगे, दूध चांदी मोतियों की वर्षा की तरह शुभ असर होगा। इसका अर्थ यह है कि चौथे घर में तीनों ही चंद्र के मित्र ग्रह चंद्र के अशुभ फल में अपनी शक्ति डालकर उसकी शक्ति को बढ़ा देते हैं, यानी उसके फल को अच्छा कर देते हैं। यदि चंद्रमा यहाँ अशुभ हालत में है तो उसकी निशानी माता के स्वास्थ्य से पता चलेगी, यानी माता का स्वास्थ्य बिगड़ता है तो चंद्रमा अशुभ फल दे रहे हैं। तो उसके लिए उपाय के तौर पर धर्म स्थान पर जाना व्यक्ति के भाग्य को शुभ कर देगा। यानी अगर माता का स्वास्थ्य खराब हो रहा है तो धर्म स्थान पर जाना शुरू कर दें। पानी से बनी दवाइयों का कार्य, रात्रि में मरीजों का इलाज करना ऐसे व्यक्तियों को शुभ असर देगा। दसवें घर में चंद्र का चंद्रमा के विषय में लाल किताब में वर्णन है कि जब नंबर तीन में अशुभ ग्रह हो, नंबर दो में चंद्र के शत्रु ग्रह हो, तो ऐसा व्यक्ति जिस बीमार का पता करने जाएगा वह भी मर जाएगा। यानी ऐसा हकीम या डॉक्टर जो दूसरों का उपचार करने की जगह उन्हें मौत के घाट उतार देगा। इसलिए कहा गया है, जिसकी खबर को गए बीमार मुर्दा हो गया, मीठा शरबत देते देते जहरे कातिल हो गया। तो ऐसे व्यक्ति को बीमार का पता करना नहीं जाना चाहिए। अगर जाना भी पड़े तो जहाँ बीमार बैठा है उस चारपाई पर नहीं बैठना चाहिए, उसके सामने इधर उधर होकर बैठ जाएं। चंद्र नंबर दस के समय शनि यानी मकान, राहु यानी ससुराल दोनों का हाल मंदा होगा। एक सावधानी है, चंद्रमा दस नंबर में रात को दूध पीना जातक के लिए जहर का काम करता है। रात को दूध पीना बंद कर दीजिए अगर आप करते हैं। चंद्र दस के समय नंबर पाँच छः में कोई भी ग्रह बैठा हो तो चंद्रमा की चीज़ें घोड़ा, दुधारू पशु व्यक्ति के घर में आए तो मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा, यानी घोड़े की पेंटिंग काफ़ी मशहूर हो रही है आजकल, तो ऐसे व्यक्ति को घोड़ों की पेंटिंग नहीं लगानी चाहिए। यहाँ चंद्र होने पर शनि अगर नंबर एक या चार में हो तो शनि के कामकाज उत्तम फल देंगे और इनसे धन दौलत भी कमा लेगा व्यक्ति। शनि के काम मशीनों के, लकड़ियों के, और ऐसा व्यक्ति लोगों का गला काट कर या झूठ फरेब से काफ़ी माया प्राप्त कर सकता है, लेकिन उसका इस तरह से नाजायज़ तरीके से कमाया गया धन दौलत बर्बाद हो जाएगा, टिकेगा नहीं। चंद्रदश के समय यदि शनि नंबर तीन में हो तो ऐसा व्यक्ति चोर डाकू होते हुए भी मंदे हाल में रहेगा, यानी उसे इसका कोई लाभ प्राप्त नहीं होगा। सूर्य सात में हो तो व्यक्ति की मृत्यु दिन के समय पानी में डूबकर हो सकती है, पर ऐसा पक्का नहीं है, मृत्यु के बारे में कोई कुछ कह नहीं सकता है पक्के तौर पे, तो इसलिए किसी का है तो वो परेशान दुखी ना हो जाए, बस पानी से बच के रहें। तो इस प्रकार से हमने चंद्रमा दस के फलों और उपायों का वर्णन किया। ऐसे ही हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय माता दी।